नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to prepare for TCS NQT interview. दोस्तों दो प्रोफाइल है, ninja and digital, and I know आप लोग बहुत कंफ्यूज हो कि कैसे प्रिपेयर करना है TCS NQT के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं CS as well as non CS students को कैसे प्रिपेयर करना है निंजा एंड डिजिटल प्रोफाइल के लिए। दोस्तों इनमें इतना डिफरेंस नहीं है, बट डिजिटल में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है डिफिकल्टी का, उसका भी दोस्तों मैंने वीडियो में डिस्कशन किया है। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को कुछ बताना चाहूंगा। दोस्तों मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर TCS NQT के बहुत सारे इंटरव्यू एक्सपीरियंस डाल दिए, तो प्लीज जाकर सभी वीडियोस को देखिए, क्योंकि हर वीडियो में कोई ना कोई नया क्वेश्चन पूछा गया है। और दोस्तों मैंने एक प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना दी है tcs interview tips, जिसका लिंक दोस्तों मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां जाकर भी देखिए दोस्तों, क्योंकि वहां ऑलरेडी TCS के बहुत सारे इंटरव्यू एक्सपीरियंस है। दोस्तों एक बात और, मैं आप सभी से चाहता हूं कि आपका इंटरव्यू है कब TCS का एनक्यूटी, तो प्लीज मुझे जरूर बताइए, ट्वेल्थ को है, थर्टीन को है कि आफ्टर दिवाली है, जिससे मैं जल्दी जल्दी वीडियो डालूंगा। अगर आपका आफ्टर दिवाली मीन्स मंडे को भी होने वाला है तो मैं सैटरडे संडे आपके लिए जरूर बनाऊंगा। और दोस्तों मैंने एक डाला था पोल, तो प्लीज इस पर रिएक्ट कीजिए, यस दबाइए अगर आपको और इंटरव्यू एक्सपीरियंस चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Tech and Target को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों Tech and Target को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखने वाले इंपॉर्टेंट नोट। पहला है दोस्तों, you have to be well prepare for TCS NQT interview. आप में से बहुत लोग होंगे सोच कर कि भाई TCS बहुत सारे हायर करती है मास रिक्रूटमेंट, तो भाई इसका इंटरव्यू तो ईजी होता है, सब क्रैक कर लेंगे। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, मानोगे नहीं, एक इंटरव्यू में टीआर बैठा हुआ है, एचआर बैठा हुआ है, एमआर भी बैठा हुआ है, मींस तीन लोग बैठे हुए हैं। तो दोस्तों इंटरव्यू बिल्कुल भी इजी नहीं होने वाला। अगर आप सोच रहे हो निंजा इजी होगा, निंजा भी इजी नहीं होने वाला है दोस्तों। In 90% cases they will ask you to share the screen and write the code. हाँ दोस्तों, अभी तक मैंने जितने भी इंटरव्यू एक्सपीरियंस देखे हैं सबसे दोस्तों स्क्रीन शेयर के लिए बोल रहे हैं और बोल रहे हैं कि लिख कर दिखाओ हमें कोड। तो प्लीज इन सब चीजों के लिए तैयार रहिए, ये मत सोचिए कि भाई TCS का इंटरव्यू है ईजी होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। मास रिक्रूट कंपनी है, मास रिक्रूटमेंट कंपनी है दोस्तों, अच्छे से प्रिपेयर करना। और इस वीडियो में हम डिस्कस भी करने वाले हैं कि CS as well as non CS के स्टूडेंट्स को कैसे प्रिपेयर रहना है TCS NQT के लिए। दोस्तों पहला पॉइंट है प्रिपेयर योर रिज्यूमे थॉरोली। हाँ दोस्तों, अगर आपने रिज्यूमे में कोई भी चीज मेंशन की है उस हर एक चीज को अच्छे से प्रिपेयर कर लो। और दोस्तों अगर आपके रिज्यूमे में कोई ऐसी चीज है जो आपको, जो आपने मेंशन नहीं कर रखी और आपको आती है तो प्लीज उसको भी मेंशन कर दीजिए। और दोस्तों एक बात और, रिज्यूमे में जो भी मेंशन कर रहे हो वही अपने tell me something about yourself में बोलना है, या फिर कोशिश करना tell me something about yourself भी वही बोलो जो जो आपको आता है। दोस्तों इंटरव्यू के टाइम पे जब भी आपसे इंट्रोडक्शन पूछा जाएगा कुछ भी ऐसा मत बोलना जो आपको नहीं आता हो। अगर आप भूल से बोल देते हो कि सर मुझे जावास्क्रिप्ट आती है, जो आपने दो या तीन साल पहले बस उसका बेसिक देखा है और आपने स्टाइल मारने के लिए बोल दिया कि सर मुझे तो आती है जावास्क्रिप्ट, दोस्तों मानोगे नहीं, इंटरव्यूअर का मतलब मूड के अकॉर्डिंग वो क्वेश्चन अगर जावास्क्रिप्ट पर पूछने लग गया, आप बिल्कुल भी कर, आप बिल्कुल आपका पूरा का पूरा इंटरव्यू हो जाना है खराब। दोस्तों मैं फिर से बता दूं, मैंने अपने चैनल पर एक tell me something about yourself की वीडियो भी बना रखी है, जिसको दोस्तों देखिए आपका tell me something about yourself prepare हो जाएगा, जिससे दोस्तों आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे आपको tell me something about yourself में बोला है, कितना बोला है, किन किन चीजों की जरूरत है। तो दोस्तों दूसरा पॉइंट है must technical skills you prepare are for CS students. दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं सीएस स्टूडेंट्स के लिए कौन कौन सी टेक्निकल स्किल्स सबसे ज्यादा जरूरी होने वाली है। पहली है दोस्तों डीबीएमएस एंड ऊप्स। हाँ दोस्तों, आप सभी को डीबीएमएस एंड ऊप्स आनी चाहिए। ऊप्स के सारे कंसेप्ट पता होने चाहिए with real life example, inheritance, overloading, overriding, abstraction, try and catch block. आपको दोस्तों हर एक चीज पता होनी चाहिए। और कोशिश कीजिएगा जब भी आप ऊप्स कंसेप्ट एक्सप्लेन करो तो प्लीज रियल लाइफ एग्जाम्पल से जरूर रिलेट कीजिएगा। अब आते हैं हम डीबीएमएस पे। डीबीएमएस में भी आपको हर एक चीज, मतलब इतना इन डिटेल अगर आप सीएस के हो तो आपको इन डिटेल तो पूछा ही जा सकता है, लाइक एसिड प्रॉपर्टीज पूछ ली जाएगी, डिफरेंट जॉइंट्स पूछ लेते हैं। दोस्तों इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। डीबीएमएस मतलब ये डीबीएमएस एंड ऊप्स वो चीजें हो जाती हैं जो मतलब जिसको हाई लाइक जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज नहीं होती, इंटरव्यूअर ये एक्सपेक्ट करता है कि सीएस के कैंडिडेट को तो आता ही आता होगा। नेक्स्ट है सीक्वल विद क्वेरीज। हाँ दोस्तों, सीक्वल, सीक्वल आपको आनी चाहिए, सीक्वल थ्योरी के साथ ही क्वेरीज लिखनी भी आनी चाहिए। DDL, DML, DCL, TCL commands आपको सारी की सारी मालूम होनी चाहिए। सेलेक्ट आपको दोस्तों स्क्रीन शेयर करके डिफरेंट डिफरेंट क्वेरीज लिखवा सकते हैं। दोस्तों मानोगे नहीं, मेरे पास दो तीन इंटरव्यू एक्सपीरियंस ऐसे आ चुके हैं जिनमें पूरा का पूरा सीक्वल से हो चुका है। दोस्तों मैंने एक इंटरव्यू एक्सपीरियंस अभी शेयर किया है थोड़ी देर पहले, TCS interview, interview experience ninja profile का। दोस्तों इसको जाकर देखिए, आप मानोगे नहीं दोस्तों, पूरा का पूरा उसी में से लिया है सीक्वल में। दोस्तों हर चीज पूछ ली है, truncate, delete, add, like order by command, select, हर चीज पूछे। तो इस वीडियो को भी दोस्तों जरूर देखिएगा। नेक्स्ट है डेटा स्ट्रक्चर्स इंपॉर्टेंट। अब दोस्तों डेटा स्ट्रक्चर है क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है, पहली बात आप सीएस के हो और सीएस के स्टूडेंट में यही सब्जेक्ट्स बचते हैं, आपके कोर सब्जेक्ट्स यही आ जाते हैं। डेटा स्ट्रक्चर में दोस्तों पहले ही बता दूं, आपको इतना इनडेप्थ नहीं जाना है कि भाई मुझे ट्रीज ग्राफ बहुत अच्छे लेवल पर आने चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। आपको हर एक डेटा स्ट्रक्चर की डेफिनेशन मालूम होनी चाहिए, उसका यूज क्या होता है। सबसे अच्छे से जो आपको डेटा स्ट्रक्चर आने चाहिए वो होने चाहिए दोस्तों एरे, strings, linked list. हाँ दोस्तों, ये तीनों आपको बहुत अच्छे से मालूम होने चाहिए। बाकी डेटा स्ट्रक्चर्स की आपको बेसिक नॉलेज पता होनी चाहिए कि उनकी एप्लीकेशंस क्या होती है एंड उसका यूज क्या होता है। लाइक like अगर बाइनरी ट्री पूछ रहे हैं तो binary tree and binary search tree में डिफरेंस पता हो। लाइक वो बाकी सब्जेक्ट इतना प्रैक्टिकल आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने हैं, बट उनकी थ्योरी अच्छे से प्रिपेयर करनी है दोस्तों। नेक्स्ट है you should be prepared with any one programming language. हाँ दोस्तों, अगर आपको एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है वो भी बहुत अच्छी बात है, पाइथन, जावा, सी कुछ भी आता है, अगर आपको दो भी आती है, बट ध्यान रखिए जो एक सबसे अच्छी आती है उसको जरूर मेंशन कीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों basics of O S and C N. दोस्तों O S and C N पूछी नहीं जाती, बट हाँ लाइक एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है व्हाट इज डेडलॉक, ये जरूर पूछ लिया जाता है। तो basics of O S and C N मैंने बस इंक्लूड किया है, इसमें इतना इनडेप्थ नहीं जाना, अगर आप में टाइम ना हो, आप प्रिपेयर नहीं कर पाओ तो उसको छोड़ सकते हो, पर हाँ दोस्तों व्हाट इज डेडलॉक आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों all sorting algorithms with their time and space complexity. दोस्तों सी एस स्टूडेंट्स के लिए तो मस्ट है भाई, उसको सारी सॉर्टिंग एल्गोरिथम पता होनी चाहिए, वो लिखनी आनी चाहिए और एक्सप्लेन भी करनी आनी चाहिए। दोस्तों मैंने एक इंटरव्यू एक्सपीरियंस शेयर किया है, शायद वो शिवम का ही है, या फिर दोस्तों ये वाला इंटरव्यू एक्सपीरियंस है जिसमें दोस्तों उनसे मर्ज सॉर्ट पूछा गया है, एक्सप्लेन करने के लिए पूछा गया है और लिखवाया भी है अपने सामने इंटरव्यूअर ने। कंसेप्ट ऑफ डायनेमिक प्रोग्रामिंग, आपको डायनेमिक प्रोग्रामिंग के कंसेप्ट पता होने चाहिए। आपसे इंटरव्यूअर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि आपको बड़े बड़े लिखने आते हो प्रोग्रामिंग कोड्स वगैरह कुछ भी, बट एटलीस्ट यार आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए कि लॉजिक क्या लगता है, लॉजिक की इतनी अंडरस्टैंडेबिलिटी होनी चाहिए दोस्तों आपको। फॉर नॉन सीएस स्टूडेंट्स, भाई सबसे ज्यादा आप लोग बहुत परेशान हो ईसीई के, सिविल के, मैकेनिकल के, आप लोग बहुत ही ज्यादा परेशान हो कि भाई हम लोग कैसे प्रिपेयर करें। हाँ यार आप लोगों के लिए हो जाता है, और tcs मीन्स बहुत नॉन सीएस स्टूडेंट सेलेक्ट भी हो, सेलेक्ट भी होते हैं हर साल, और आपको टेंशन लेने की जरूरत होनी चाहिए क्योंकि यार आप आईटी कंपनी में जा रहे हो तो आपको आईटी तो आईटी के क्वेश्चंस या सब्जेक्ट्स भी प्रिपेयर करने चाहिए। पहला है दोस्तों your core branch subjects that are in your branch. हाँ दोस्तों सबसे पहला है your core subjects that are in your branch. ये मैं मानता हूं अगर आप अपने tell me something about yourself में बोल देते हो कि सर मेरे को अपने ब्रांच के सब्जेक्ट्स अच्छे लगते हैं, दोस्तों 90% चांसेस है कि इंटरव्यूअर आपसे आपकी ब्रांच के क्वेश्चंस पूछे। वो भी जानना चाहता है ना, क्योंकि उसको पता है कि आप सीएस ब्रांच के लिए हो, आपको डीबीएमएस एंड ऊप्स इतने अच्छे से नहीं आती होगी, बट हाँ वो एक्सपेक्ट करेगा कि आपको अपनी ब्रांच के सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे से आने चाहिए। दोस्तों प्रिपेयर रहिए और tell me something about yourself को ऐसे ही ड्राइव कीजिए जैसे आप चाहते हो। अगर आपको डीबीएमएस एंड ऊप्स या फिर सीएस के सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे आते हैं, being an non CS student, so please उसको भी मेंशन कर सकते हो। बट मैं एक सजेशन जरूर दूंगा, भाई आप नॉन सीएस हो, आपको अपनी ब्रांच के बारे में ज्यादा मालूम होगा, तो प्लीज अपनी ब्रांच के सब्जेक्ट्स जरूर मेंशन कीजिए। नेक्स्ट है ऊप्स एंड डीबीएमएस।
हाँ दोस्तों, अगर आप डिजिटल प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हो और आप नॉन सीएस हो तो, तो आपको ऊप्स एंड डीबीएमएस बिल्कुल हाई लेवल आनी चाहिए, बहुत अच्छे से मालूम होनी चाहिए। बट अगर आप नॉन सीएस के हो, इतना जरूरी डीबीएमएस नहीं होगा, बट ऊप्स जरूरी हो जाएगा। हाँ दोस्तों, ऊप्स पर आपको फोकस देना पड़ेगा क्योंकि ऊप्स कंसेप्ट ईजी होते हैं, हर एक non CS student, CS student सभी कर लेते हैं। और ऊप्स कंसेप्ट की सबसे अच्छी बात क्या है, ऊप्स कंसेप्ट जब हम पढ़ते हैं, जब तक हम उनको रियल लाइफ कंसेप्ट से रिलेट नहीं करते, वो समझ लीजिए हम रट रहे हैं। अगर हमने उसको रियल लाइफ कंसेप्ट से, लाइक रियल लाइफ एग्जांपल से रिलेट कर कर पढ़ेंगे ना दोस्तों, हमें वो फॉर एवर याद रहने वाले हैं। तो इसलिए इंटरव्यूअर भी पूछ लेता है। और दोस्तों अगर आप सेलेक्ट होंगे आगे आपको पता चलने वाला है कि ऊप्स कंसेप्ट का कितना ज्यादा यूज होता है कंपनीज में। दोस्तों नेक्स्ट है सीक्वल विद क्वेरीज। दोस्तों मैंने सीएस में भी और नॉन सीएस में भी ये पॉइंट रेड में क्यों लिखा है दोस्तों, मानोगे नहीं, tcs में पता नहीं क्या हो गया है, हर एक इंटरव्यूअर भाई सीक्वल पूछे जा रहा है। सीक्वल भी नॉर्मल नहीं पूछ रहा, क्वेरीज पूछ रहा है भाई, डिफरेंट डिफरेंट हर एक क्वेरीज पूछ रहा है, DDL, D, DML, DCL commands पूछ रहा है। तो भाई प्रिपेयर रहिए, अगर आप पे अभी भी टाइम है, दिवाली के बाद आपका इंटरव्यू है, तो भाई तैयारी कर लीजिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। tcs सबसे अच्छी कंपनी मैं मानता हूँ। अगर आप किसी भी कंपनी से इसका वो कर लीजिए कंपैरिजन, लाइक अगर आप विप्रो से करते हो, कॉग्निजेंट से करते हो, कैपजेमिनी से करते हो, मेरे अकॉर्डिंग tcs is best. दोस्तों नेक्स्ट है if you know any programming language then do prepare it as well at least anyone. हाँ दोस्तों, नॉन सीएस स्टूडेंट्स में से आप में से बहुत कम होंगे जिनको प्रोग्रामिंग आती होगी, बट यार सी के बारे में सुना होगा आप में से बहुत लोगों ने, और आपको पढ़ाया भी जाता है सी बी के। नॉन सीएस स्टूडेंट आपको फर्स्ट ईयर में सी तो पढ़ाई ही जाती है, और आप ट्वेल्थ में भी अगर आपने एज अ ऑप्शनल सब्जेक्ट अपना ये लिया होगा पाइथन या जावा जो भी था, तो आपको कुछ ना कुछ प्रोग्रामिंग का आइडिया होगा। तो प्लीज उसमें से एक लैंग्वेज जरूर प्रिपेयर कर लीजिए। आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि आपको बहुत ज्यादा प्रोग्रामिंग आती हो, बट हाँ अगर आप डिजिटल प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो भाई आपसे करा जा सकता है expectation. Data structures, data structures आपको सीएस स्टूडेंट जैसी प्रिपेयर नहीं करनी, आपको एरे और स्ट्रक्चर, एरे और स्ट्रिंग पता होनी चाहिए, बाकी डेटा स्ट्रक्चर ट्री और ग्राफ नहीं आता कोई बात नहीं, लिंक लिस्ट की डेफिनेशन देख सकते हो, होती क्या है, एरे लिस्ट, हैश सेट, ये सब देख सकते हो दोस्तों। नेक्स्ट है all sorting algorithms with their time and space complexity. यार अगर टाइम मिल रहा है तो प्लीज ये प्रिपेयर कर लीजिए। होगा क्या, अगर आप अपने इंट्रोड्यूस योरसेल्फ में मेंशन कर देते हो कि सर मुझे सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स आती है, तो दोस्तों मानोगे नहीं, एक तो इंटरव्यूअर सोचेगा कि यार बी के नॉन सीएस स्टूडेंट जिसको सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स आती है, और आप सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स में फिर उसको उनको अच्छे से आंसर देते हो, तो फॉर श्योर आपको <clears throat> डेटा स्ट्रक्चर के बाकी क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे इतने, क्योंकि आपका सॉर्टिंग एल्गोरिथम पे वो पार्ट खत्म हो जाएगा। और सॉर्टिंग एल्गोरिथम इतना डिफिकल्ट भी नहीं है, तो इसको प्रिपेयर कर लीजिए, आपको ही एडवांटेज मिलने वाला है। नेक्स्ट है if you have mention any project then do it, then do prepare it as well, both for CS and non CS students. अगर आप में से किसी ने भी एक कोई भी प्रोजेक्ट मेंशन किया है तो प्लीज उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, क्योंकि इंटरव्यूअर पूछ सकता है क्वेश्चंस, क्रॉस क्वेश्चंस कर सकता है। दोस्तों एक लास्ट इंटरव्यू था ये वाला शिवम का, जिसमें इंटरव्यूअर ने बोला कि भाई जो आपने प्रोजेक्ट का कोड है वो शेयर करो मेरे साथ। तो प्लीज अपने लोकल सिस्टम पर रेडी रखिएगा अपना कोड, इंटरव्यूअर पूछ सकता है आपके कोड के बारे में। If you have mentioned more than one project, do speak the one which you know very well और प्रिपेयर्ड विद। हाँ दोस्तों, हम में से बहुत लोगों ने तीन चार प्रोजेक्ट कर चुके होते हैं, बट प्लीज ट्राई कीजिएगा वही प्रोजेक्ट मेंशन कीजिएगा जो आपको बहुत अच्छे से आता हो, आपको उसकी इन डिटेल इन डिटेल चीजें मालूम हो जो आपने खुद किया हो। बहुत प्रोजेक्ट हमारे टीम प्रोजेक्ट होते हैं जो हम मेंशन कर देते हैं, बट जिस प्रोजेक्ट की आपको सबसे ज्यादा नॉलेज हो प्लीज उसी प्रोजेक्ट को मेंशन कीजिएगा। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट इज मस्ट। यार अगर अभी भी दो, दो या दो से या तीन दिन है आपके पास, प्लीज कोई भी गूगल पर जाइए, मिनी प्रोजेक्ट प्रिपेयर कर लीजिए। प्रोजेक्ट हमेशा एक एडवांटेज देता है और प्रोजेक्ट वही ढूंढना जो आपको टेक्निकल स्किल्स आती है। देखो, देखो मैं इससे फायदा बताता हूँ। सपोज करो आपको पाइथन आती है और आप पाइथन पर ही प्रोजेक्ट करते हो, तो उससे आपको फायदा क्या मिलने वाला है, जब इंटरव्यूअर उस प्रोजेक्ट को देखेगा तो पाइथन से ही क्वेश्चन पूछेगा और पाइथन आपको ऑलरेडी आती है। और दूसरी बात, जो आपको जो लैंग्वेज आती है आपने उसको अप्लाई कर कर भी देख रखा है, तो इंटरव्यूअर को आइडिया लग जाएगा कि इस, इस बंदे को एटलीस्ट एक लैंग्वेज तो बहुत अच्छे से आती है, दैट इज पाइथन। नेक्स्ट है, if done any internship then do mention it in resume, even mention it in your tell me about yourself. अगर दोस्तों आपने कोई भी इंटर्नशिप की है लाइक, uh, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से रिलेटेड या कुछ भी आईटी डिपार्टमेंट से रिलेटेड, तो प्लीज उसको मेंशन कीजिए, क्योंकि वो तो प्लस पॉइंट आपका हमेशा से रहने वाला है, फॉर एवर प्लस पॉइंट। क्योंकि इसमें क्या होता है, आप ऑलरेडी एक्सपीरियंस बंदे हो, आपको मालूम है कि वहां प्रोजेक्ट कैसे हैंडल होते हैं, कैसे कॉर्पोरेट वर्ल्ड में चीजों को देखा जाता है, कैसे एडजस्ट किया जाता है, तो आपके लिए हमेशा से एक एडवांटेज रहेगा अगर आपने कोई भी इंटर्नशिप कर रखी है। नेक्स्ट है दोस्तों, you will be expected to know about new technologies like, दोस्तों वो मैं डिस्कस कर सकता हूँ डिजिटल कैंडिडेट्स। अगर आप डिजिटल कैंडिडेट्स हो तो यार आपसे हंड्रेड परसेंट एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आपको इन टेक्नोलॉजीज के बारे में पता हो, machine learning, cloud computing, data analysis, IoT. मैं ये नहीं बोल रहा चारों के बारे में पता हो, बट एटलीस्ट किसी भी एक में से आपको आइडिया हो। निंजा के हो तो यार नाम पता हो, डेफिनेशन पता हो, होती क्या है। बट अगर यार डिजिटल के हो तो इंटरव्यूअर कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट करेगा कि बंदे का प्रोजेक्ट जो हो वो शायद मशीन लर्निंग पर हो, क्लाउड कंप्यूटिंग की उसके नॉलेज हो, A W S cloud services होती क्या है, डेटा एनालिसिस, आईओटी आपसे एक्सपेक्ट किया जा सकता है। बट एटलीस्ट मेरा जो पर्सनली मानना है, जो मैं सबसे ईजी समझता हूँ, ईजी नहीं है मतलब अभी के लिए जो आप जल्दी से प्रिपेयर कर सकते हो, आईओटी देख लो, आईओटी की डेफिनेशन क्या होती है, अप्लाई कहाँ कहाँ होते हैं, रियल लाइफ एग्जांपल जिससे आप बता सको सर मुझे आईओटी के बारे में मान-, मालूम है, तो प्लीज इसको प्रिपेयर कर लीजिए। नेक्स्ट है दोस्तों, you can be asked to share your screen and write some code और एल्गोरिथम। ये तो मैंने पहले ही बता दिया कि भाई 90% आपसे पूछा ही पूछा जाएगा स्क्रीन शेयर। अगर 10 लोग हैं तो समझ लीजिए 8 या नौ, 9 जनों को बोला ही जा रहा है कि स्क्रीन शेयर कीजिए। दोस्तों ये कैप जेमिनी, कॉग्निजेंट, विप्रो नहीं है जहाँ स्क्रीन शेयर के लिए नहीं बोलते, ये tcs है। I know इसका पैकेज बहुत लो है, बट मानोगे नहीं, अगर आप इस कंपनी में होते हो तो इसके बहुत ज्यादा फायदे हैं, तो प्लीज इसमें अच्छे से तैयारी कर लीजिए दोस्तों। नेक्स्ट है बस must be prepared with different S D L C models. दोस्तों वेरी रेयर पूछा जाएगा आपको, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के मॉडल पूछे जा सकते हैं, बट हाँ आप प्रिपेयर कर लीजिए अगर आप पर टाइम हो डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स। नेक्स्ट है दोस्तों पजल्स, डिजिटल वालों से हंड्रेड, लाइक हंड्रेड टेन परसेंट नहीं बट नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट पूछा ही पूछा जा सकता है डिफरेंट पजल्स के बारे में, तो इसकी भी दोस्तों जरूर पढ़ लीजिए। नेक्स्ट है दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं जरूर मेंशन करना चाहूंगा हर एक सीएस और नॉन सीएस स्टूडेंट को जो आपको ध्यान रखने हैं। पहला point, do not hesitate while answering. आपको बिल्कुल भी हेजिटेट नहीं होना है आंसर में, नर्वसनेस नहीं दिखानी भाई, आराम से चिल होकर जाओ। इंटरव्यूअर भी आपको सेलेक्ट करने के लिए आया है और आप भी चाह रहे हो सेलेक्ट होने के लिए, उनका कोई इंटेंशन नहीं है आपको रिजेक्ट करने का, तो आराम से आंसर कीजिए। Next point, if you don't know any question then simply say it, I don't know this, can you skip me, can you ask me next question, don't waste their time. हाँ दोस्तों, अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता तो प्लीज उनका टाइम वेस्ट मत कीजिए यार, क्योंकि एक लिमिटेड टाइम पर वो आए, सपोज करो 10 मिनट आए और उन, उन पे 10 क्वेश्चन है, आपको पहला क्वेश्चन नहीं आता और आप 10 मिनट वेस्ट करो, बोल दो सर मुझे पहला नहीं आता, दूसरे पे स्किप हो जाएंगे। अब आपको दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, चौथा आएगा, पांचवा आएगा, अगर पहले क्वेश्चन भी 10 मिनट वेस्ट कर दोगे भाई उन पर भी एक टाइम लिमिट सेट होगी, तो उसका भी ध्यान रखिए। उसको ध्यान रखते हुए चीजों को आपको इग्नोर भी करना है। बोल दीजिए सर मुझे नहीं आता, उनका जितना टाइम वेस्ट करोगे उतना ही उनका मूड खराब होता है दोस्तों। नेक्स्ट है ट्राई टू बी इंटरैक्टिव। भाई इंटरेक्ट करने की कोशिश कीजिए, उनसे नई नई चीजें पूछिए। लाइक अगर आप कोई भी प्रोग्रामिंग कोड लिख रहे हो उनसे पूछो सर मैं ऐसा कर दूं, सर मैं ये वाला लूप लगा दूं। अगर वो पूछते हैं अगर आप लूप लगा रहे हो, वाइल फॉर डिफरेंस बताइए सर को उसी समय, बहुत अच्छा होने वाला है दोस्तों। लास्ट में दोस्तों please do ask him her her question in the end. हाँ दोस्तों, टेक एंड टारगेट की तरफ से ये क्वेश्चन पूछ लीजिएगा, मेरी एक रिक्वेस्ट है यार आप सबसे, प्लीज क्वेश्चन पूछेगा। हर एक इंटरव्यू लास्ट में पूछता है एनी क्वेश्चंस, एनी क्वेश्चंस, आपको कुछ पूछना है तो यार जरूर पूछिए। ये हॉट क्वेश्चन बता देता हूँ जो आप पूछ लोगे आपको बहुत बड़ा फायदा मिलने वाला है कि सर इस कोविड सिचुएशन में ये जो tcs है, tcs के क्या नॉर्म्स रहे और इन्होंने कैसे मतलब वर्क फ्रॉम होम किया और क्या क्या इनकी पॉलिसीज थी, ये सब पूछे। या फिर ये पूछ सकते हो अगर सर मैं tcs के लिए सेलेक्ट हो जाता हूँ तो मेरी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या रहने वाली है। दोस्तों इससे इंटरव्यूअर को आइडिया लग जाता है कि कितना ज्यादा कैंडिडेट एक्साइटेड है हमारी कंपनी में आने के लिए, तो प्लीज इन चीजों का जरूर ध्यान रखिए। तो दोस्तों ये थे सारी चीजें को आपको ध्यान में रखते हुए अपने digital as well as ninja के लिए प्रिपेयर करना है। दोस्तों मैंने ऑलरेडी बहुत सारे इंटरव्यू एक्सपीरियंस डाल दिए हैं tcs के, तो प्लीज जाकर मेरे चैनल पर देखिए, आपको पता लगने वाला है। दोस्तों एक बात और बता दूं, मेरे चैनल पर एक इंटरव्यू एक्सपीरियंस है। दोस्तों ये candidate digital as well as Capgemini में सेलेक्ट हुआ है। कैपजेमिनी में भी 6.8 से अबव वाले पैकेज पर, और दोस्तों डिजिटल भी 7 LPA। तो इनका इंटरव्यू देखिए, आपको बहुत कुछ मतलब सीखने को मिलेगा। तो इनका इंटरव्यू पर्सनली सबको सजेस्ट कर रहा हूँ, सीखने को बहुत है यार इस इंटरव्यू में। और एक बात लास्ट में फिर बता दूं, प्लीज मुझे अपडेट कर दीजिए कि कब है आपका TCS NQT interview, जिसके अकॉर्डिंग मैं वीडियोस दोस्तों पोस्ट करता रहूंगा। और दोस्तों हो सके तो प्लीज यार इस पोल पर जरूर एंगेज कीजिए, यस क्लिक कीजिए दोस्तों, आपका बहुत बहुत आभार होगा। दोस्तों अगर कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, मैं आपका डाउट जल्दी से जल्दी सॉल्व करने का कोशिश करूंगा। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।